नमस्कार, hindisahityawarta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta UGC NET विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं, तो इसके अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं भक्तिकाल। भक्तिकाल में हम आज देखेंगे निर्गुण और सगुण कवि, उनका काव्य, और इसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु है वह है संत काव्य और प्रमुख कवि, जिसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं भक्ति काव्य के बारे में। तो जो भक्ति काव्य है उसको दो भागों में विभक्त किया गया है, पहले निर्गुण भक्ति और उसके बाद सगुण भक्ति। जैसे ही हम निर्गुण भक्ति के बारे में देखते हैं तो उसको आगे फिर दो भागों में विभाजित किया गया है, पहला है संत काव्य, दूसरा है सूफी काव्य। ठीक वैसे ही सगुण भक्ति के भी दो भाग किए गए हैं, राम भक्ति और कृष्ण भक्ति। अमूमन हिंदी साहित्य के विद्यार्थी को ये डायग्राम पूरा याद होता है और होना भी चाहिए जब हम भक्ति काव्य के बारे में पढ़ते हैं। तो संत काव्य को हम देखते हैं कि इसके जो प्रमुख कवि हैं वो है कबीर और जो दूसरा है वो है जायसी। राम भक्ति में तुलसीदास प्रमुख हैं और कृष्ण भक्ति में सूरदास को प्रमुख माना जाता है। तो ये जो चार स्तंभ हैं इन्हीं के चलते हिंदी साहित्य को क्या कहा जाता है, हिंदी साहित्य के जो भक्ति काल है उसको क्या कहा जाता है, स्वर्णयुग कहा जाता है। और जो स्वर्णयुग की संज्ञा दी थी वो दी थी जॉर्ज ग्रियर्सन ने। तो क्लियर है यहाँ तक, इतना कर क्लियर है कि हमें जो निर्गुण भक्ति और सगुण भक्ति उसका विभाजन करना आना चाहिए कि निर्गुण भक्ति, इसको संत काव्य को ज्ञानाश्रयी शाखा भी कहा जाता है और सूफी जो काव्य है उसको प्रेमाश्रयी शाखा भी कहा जाता है। ये हमें थोड़ी सी इसकी जानकारी होनी चाहिए। ये था भक्ति काव्य का थोड़ा सा परिचय। अब हम देख लेते हैं, सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे निर्गुण भक्ति से। तो चलिए शुरुआत करते हैं निर्गुण भक्ति से। निर्गुण भक्ति में देखिए कि वेदों में निर्गुण का स्वरूपगत प्रतिपादन आरंभ हो गया था, किंतु निर्गुण शब्द का प्रथम व्यवहार उपनिषदों में हुआ है। तो देखिए कहने का मतलब क्या है, जब हम भक्ति साहित्य के बारे में पढ़ रहे थे या भक्ति काल के बारे में पढ़ रहे थे, इसकी जो वैचारिक पृष्ठभूमि के बारे में जब हम पढ़ रहे थे तो उस वक्त हमने पढ़ा था कि जो भक्ति शब्द है उसका प्रयोग कहाँ पर हुआ था, उपनिषद में हुआ है। लेकिन इसका अधिक रूप से प्रयोग कहाँ पर हुआ, वो हुआ पुराणों में, है ना। जैसे हम श्रीमद् भागवत में हमने कहा था कि सातवें से बारहवें अध्याय में सबसे ज़्यादा भक्ति शब्द का प्रयोग मिलता है। क्लियर है? तो यहाँ पर अभी हम फिलहाल इतना देख रहे हैं कि जो पहला प्रयोग है वो कहाँ पर मिलता है, उपनिषद में मिलता है, और श्वेताश्वतर उपनिषद जो भक्ति का आदि स्रोत माना जाता है। ठीक है, और इसमें निर्गुण शब्द का प्रथम प्रयोग हुआ है। आगे देखिए क्या कहा गया है उसमें उपनिषद श्वेताश्वतर उपनिषद में। ये कहते हैं कि एको देव सर्वभूतेषु गुण सर्वव्यापी सर्वभूतांतरात्मा कर्माध्यक्ष सर्वभूताधिवास साक्षी चेताव केवलो निर्गुणश्च। मतलब कहने का अभिप्राय ये है कि निर्गुण उस अद्वितीय देव का विशेषण है जो सभी प्राणियों में क्या है, समाहित है, अंतर्निहित है, सर्वव्यापी है, सभी प्राणियों का अधिवास है, नाना कार्यों का अधिष्ठाता है, साक्षी है, सबको चेतना प्रदान करने वाला है तथा विशुद्ध निर्गुण है। तो ये क्या है, ये है निर्गुण। क्लियर है? अब हम देख लेते हैं आगे कि जो निर्गुण भक्ति के बारे में थोड़ी सी और जानकारी हासिल कर लेते हैं कि निर्गुण संतों की जो विचारधारा के बीज हैं वो सिद्ध और नाथ कवियों की रचनाओं में तो मिलते ही हैं। आदिकाल में नामदेव ने भी इस दिशा में योगदान दिया है। तो देखिए सिद्धों और नाथों में तो ये चीज़ पनप गई थी, है ना, खासकर नाथ साहित्य में कि जो निर्गुण निराकार ईश्वर को मानते थे वो, है ना, कि ईश्वर एक ही है जिसका कोई रूप नहीं है। लेकिन जो नामदेव हुए हैं उन्होंने भी क्या किया है, इस दिशा में थोड़ा बहुत कार्य किया हुआ है। देखिए, ठीक है, आगे कहते हैं कि हिंदी में निर्गुण भक्ति साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन, और हिंदी साहित्य में जो निर्गुण भक्ति साहित्य का प्रवर्तन किसने किया, वो नामदेव जी ने ही किया है। तो नामदेव जो ग्यारह सौ पैंतीस ईस्वी में और मृत्यु उनकी बारह सौ पंद्रह ईस्वी में मानी जाती है। ठीक है, ये व्यवसाय से दर्जी थे और इनके गुरु का नाम विसोबा खेचर था। तो यहाँ से प्रश्न कई बार इस तरीके से पूछ लिया जाता है कि नामदेव का जो व्यवसाय था वो क्या था, और ये मिलान वाले प्रश्न में कई बार पूछा गया है N T U G C NET के एग्जाम में, तो हमें इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। और इनके गुरु वगैरह के बारे में पूछ लिया जाता है तो वो कौन थे, इसका भी हमें थोड़ा सा नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं आगे कि निर्गुण धारा की भक्ति के जो अन्य नाम हैं या प्रथम कवि कौन-कौन से हैं। देखिए, जो निर्गुण धारा थी उनको अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग नामों से अभिहित करने की कोशिश की है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनको हम कभी भी नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इन्होंने प्रत्येक काल प्रत्येक चीज़ के बारे में इन्होंने हिंदी साहित्य के बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर कहा है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है दोनों चिंतक। तो देखिए, सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसको क्या नाम देते हैं, वो देते हैं इसको ज्ञानाश्रयी शाखा। तो ज्ञानाश्रयी शाखा किसने नाम दिया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। जबकि जो हम निर्गुण भक्ति पढ़ते हैं वो नाम दिया है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। देखिए आगे गणपति चंद्रगुप्त, रामकुमार वर्मा और परशुराम चतुर्वेदी ये कहते हैं इसको संत काव्य। ठीक है, तो ये भी हो सकता है एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाए कि किसने निर्गुण भक्ति कहा है, किसने ज्ञानाश्रयी शाखा कहा है, या फिर संत काव्य किसने कहा है, तो ये इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। अब हम देख लेते हैं कि जो इसके प्रथम कवि कौन विद्वान किसको मानता है। देखिए यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी दोनों पहली बार ऐसा लग रहा है कि ये साथ साथ एक ही मत की ओर जा रहे हैं। ठीक है, तीन जो कवि हैं, देखिए द्विवेदी कवि नहीं सॉरी जो आलोचक हैं द्विवेदी, शुक्ल और रामस्वरूप चतुर्वेदी, ये क्या कहते हैं कि कबीर जो हैं वो पहले कवि हैं। ठीक है, किसके, निर्गुण काव्यधारा के। लेकिन जो गणपति चंद्रगुप्त और रामकुमार वर्मा हैं वो कहते हैं कि नामदेव जो हैं वो पहले संत काव्यधारा के कवि हैं या निर्गुण धारा के प्रथम कवि हैं। तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए कि कौन विद्वान कौन किसको पहला कवि मानता है। आगे अब हम देख लेते हैं कि प्रमुख निर्गुण संत कवि कौन-कौन से हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा है रैक चहंगू सीलादाम बासु। अगर आपको ये वाली पंक्ति याद हो जाती है तो आप पूरे के पूरे जितने भी निर्गुण संत कवि हैं उनको पूरे क्रमानुसार याद कर लेंगे। तो ये थोड़ी हल्की सी ट्रिक है, अगर आपको ये वाली लाइन याद हो जाती है, ये पंक्ति याद हो जाती है तो आप इसको ईजिली याद कर पाएंगे। अगर एक बार आपने इसको रट लिया तो आप इसको कभी नहीं भूलेंगे। तो देखिए एक बार मैं आपको फिर से सुनाता हूँ इसको याद कैसे करना है। रैक जहंगू सीलादाम बासु, इस तरीके से इसको याद रखेंगे। देखिए रे से रैदास है, तो यहाँ से जो प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों वो इस तरीके से ही पूछा जाता है कि या तो इनके जन्म को कालक्रम अनुसार इनको रखना होता है, या फिर इनका जो जन्म स्थान है उसके बारे में पूछ लिया जाता है। इस तरीके से ही प्रश्न यहाँ से बनेगा, क्योंकि इनकी ज़्यादा या कुछ एक रचनाएं और रचनाओं को इनको आगे हम विस्तार से देखेंगे जब हम प्रमुख निर्गुण संतों के बारे में जानेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि रै से क्या है। रैदास है, तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था काशी में, ठीक है, काशी इनका जन्म स्थान है। क से Kabir das हैं तो ये तेरह सौ अंठानवे में हुए हैं काशी में ही, ठीक है। ज से देखिए जम्बनाथ है चौदह सौ इक्यावन, ह से हरिदास निरंजनी चौदह सौ पचपन। देखिए पूरे सिस्टम से आ रहे हैं, क्रम वाइज आ रहे हैं, तो इस तरीके से देखिए पहली जो पंक्ति मैंने पढ़ी वो आपने याद रखनी है। तो गुरु नानक देव है गु से, और चौदह सौ उनहत्तर में ननकाना साहब में। हालांकि अब ये ननकाना साहब है, लेकिन पहले ये किस नाम से जाना जाता था, तलवंडी, ठीक है, लाहौर के निकट एक ग्राम तलवंडी में इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था। फिर आता है सिंह से सिंगा पंद्रह सौ उन्नीस में हुए, लालदास पंद्रह सौ चालीस, दादू दयाल देखिए पंद्रह सौ चौवालीस अहमदाबाद, मलूकदास। तो ये जो जिनके साथ जिनका जन्म स्थान लिखा है दोस्तों ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए इनका जन्म स्थान मैंने इसमें मेंशन कर दिया है। मलूकदास पंद्रह सौ चौहत्तर, और मलूकदास की जो पंक्ति है अक्सर पूछ ली जाती है जो है इनकी, उसको भी हम देखेंगे कि कौन सी वो महत्वपूर्ण पंक्ति है जो अक्सर पूछ ली जाती है, है ना। आगे है कि बाबालाल, इनका जन्म हुआ था पंद्रह सौ नब्बे में पंजाब में, और सुंदरदास का पंद्रह सौ छियानवे में जयपुर में इनका जन्म हुआ था। तो ये हैं प्रमुख निर्गुण संत कवि। अब इनके जो प्रमुख कवि हैं उनके बारे में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे Kabir das जी के बारे में। तो जो कबीर थे दोस्तों उनके बारे में लगभग सभी जो हिंदी का विद्यार्थी है वो बहुत सारी चीज़ें जानता है। जो प्रमुख प्रमुख चीज़ें जो मेन मेन थी जो मुझे लगा कि आपके साथ साझा करनी चाहिए वो मैंने कोशिश की है। इसमें देखिए सिकंदर लोदी की ये क्या थे, समकालीन थे, और इनकी वाणी का संग्रह उनके शिष्य धर्मदास ने बीजक नाम से सन चौदह सौ चौंसठ ईस्वी में किया। तो हो सकता है इस तरीके से यहाँ प्रश्न, ये प्रश्न कई बार बनता है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इनके जो वाणी का संग्रह है किसने उसको किस नाम से संग्रहित किया था। तो ये धर्मदास ने बीजक नाम से किया था इसको। और इसके तीन भाग हैं आगे, साखी, सबद और रमैनी। इनकी बानियों का सबसे प्राचीनतम नमूना गुरु ग्रंथ साहिब में मिलता है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण बिंदु बनता है कि इनकी जो बानियों का सबसे पुराना जो नमूना है वो कहाँ पर मिलता है, वो मिलता है गुरु ग्रंथ साहिब में। और रामानंद के शिष्य के रूप में विख्यात हैं ये, किंतु कुछ लोग इन्हें क्या कहते हैं कि शेख तकी का शिष्य भी मानते हैं, परंतु इसकी पुष्टि नहीं होती है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि किस विद्वान को, कुछ विद्वान ऐसा कहते हैं, किस लेख सॉरी किस कवि को मानते हैं कि वो शेख तकी के भी शिष्य हैं, तो ये Kabir das जी के बारे में कहा गया है। तो इस तरीके से भी आपको इसको याद रखना हो सकता है, इसलिए मैंने इसको मेंशन कर दिया कि शेख तकी को भी कुछ लोग मानते हैं कि शेख तकी इनके गुरु रहे हैं, हालांकि इनके जो गुरु कहे जाते हैं वो कहे जाते हैं रामानंद। क्लियर है। आगे अब हम देख लेते हैं कबीर की भाषा। तो कबीर की भाषा से भी अमूमन प्रश्न पूछ लिया जाता है, है ना। तो किस विद्वान ने इनकी भाषा को क्या कहा है। देखिए पंचमेल खिचड़ी नाम दिया श्याम सुंदर दास ने, जबकि यहाँ पर साधुगढ़ी हो गया दोस्तों, इसको आप ठीक कर लीजिएगा, ये सदुकड़ी भाषा होगा। तो सदुकड़ी कहा था रामचंद्र शुक्ल जी ने और भाषा का डिक्टेटर कहा है इन्हें हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। खिचड़ी भाषा राम कुमार वर्मा ने कहा है इनकी भाषा को। तो मतलब इनकी भाषा के लिए देखिए चार विद्वानों ने अलग अलग तरीके से कहा है। पंचमेल खिचड़ी श्याम सुंदर दास, सदुकड़ी रामचंद्र शुक्ल, भाषा का डिक्टेटर हजारी प्रसाद द्विवेदी और खिचड़ी भाषा कहा है राम कुमार। अब हम देख लेते हैं कबीर के संबंध में विद्वानों के कथन। तो देखिए अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से इनके संबंध में बहुत सारी चीज़ें कही हैं। हालांकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बहुत कुछ कबीर के बारे में कहा है। इन बहुत सारी पंक्तियां जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की है वो इनके संबंध में कही गई हैं। अगर समस्त पंक्तियों को हम देखेंगे तो एक पूरा का पूरा लेक्चर उसके ऊपर ही हो जाएगा। यहाँ पर हम देखेंगे सिर्फ और सिर्फ जो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं उनके बारे में। तो देखिए सबसे पहले डॉक्टर बच्चन सिंह क्या कहते हैं कि हिंदी भक्ति काव्य का जो प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता है वो कौन है? कबीर जी ही हैं। तो ये पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए तो इनको याद करना बहुत ज़रूरी है हमें, क्योंकि कबीर से बहुत सारे प्रश्न तो उनकी रचनाएं तो कम हैं, वो लगभग सब लोगों को आ जाती हैं। तो इनके बारे में जो चीज़ें हैं वो पंक्तियों से ही पूछी जा सकती हैं, या फिर इनकी जो दोहे हैं उनसे हम देखते हैं कि उनमें क्या भाव है, उस तरीके से पूछ लिया जाता है कि इस तरीके से कबीर से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो इनके बारे में किस विद्वान ने, किस आलोचक ने क्या चीज़ कही है, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ना कि इनकी रचनाओं की ओर ज़्यादा ध्यान देते हुए। तो देखिए जो अच्छा डॉक्टर नगेंद्र हैं वो क्या कहते हैं कि कवि के रूप में कबीर जीवन के अत्यंत निकट है, सहजता उनके जीवन की सबसे बड़ी शोभा और कला की सबसे बड़ी विशेषता है। उनके काव्य का आधार स्वानुभूति या यथार्थ है। ये कौन कहते हैं? ये डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि जो Kabir das हुए हैं वो क्या है, स्वानुभूति या यथार्थ उनका काव्य में है, है ना। तो तभी तो उन्होंने कहा, कहा था कि तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता आंखन देखी। मतलब उन्होंने जो चीज़ खुद अनुभव किया उनको, उसको ही उन्होंने क्या है एक तरीके से अपनी वाणी के ज़रिए बोला है और बाद में उसी वाणी को उनके शिष्यों ने उसको क्या किया, संग्रहित किया। क्लियर है। आगे देखिए कि इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर ने ठीक मौके पर जनता के उस बड़े भाग को संभाला जो नाथपंथियों के प्रभाव से प्रेम भाव और भक्ति रस में रस से रस शून्य शुष्क पड़ता जा रहा था। तो ये पंक्ति किसकी गई है? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीर के संबंध में कही है। आगे थोड़ी सी और पंक्तियां इनकी देखिए, इनके संबंध में कबीर के निर्गुण पंथ का आधार भारतीय वेदांत और सूफियों का प्रेम तत्व है। तो ये कौन कहते हैं? ये कहते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ठीक है, तो आधार किसको मानते हैं? देखिए वो कि भारतीय वेदांत हैं और सूफियों का जो प्रेम तत्व है वो है इनका निर्गुण पंथ का आधार। ठीक है, आगे देखिए शुक्ल का ही कथन है कि कबीर ने अपने झाड़ फटकार से हिंदुओं और मुसलमानों का कट्टरपन दूर करने का जो प्रयास किया है वह अधिकतर चिढ़ाने वाला सिद्ध हुआ है, हृदय को स्पर्श करने वाला नहीं है। तो ये किसने कही ये बात? ये भी शुक्ल ने कही है कि इन्होंने हिंदू और मुसलमानों को इन्होंने एक तरीके से कट्टरपन दूर करने का प्रयास तो किया, लेकिन वो प्रयास ऐसा हुआ कि उससे हो सकता है कि वो चिढ़ आ जाती है एक तरीके से, इस तरीके का है, वो उस हृदय को स्पर्श करने वाला नहीं है। ये कथन है रामचंद्र शुक्ल का। आगे आता है कि कबीर बहुत गहरी मानवीयता और सहृदयता के कवि हैं, अखड़ता और निर्भयता उनके कवच हैं, उनमें मानवीय करुणा करुणा निरीहता जगत के सौंदर्य से अभिभूत होने वाला हृदय विद्यमान है। तो ये कहते हैं विश्वनाथ त्रिपाठी। इसके बारे में भी थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा, चाहे आप वीडियो को पॉज करके इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर सकते हैं आप इस चीज़ को। अगला है कि निर्गुण मार्ग के निर्दिष्ट प्रवर्तक Kabir das ही थे, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है। देखिए दोस्तों, जितनी भी ये शुक्ल की पंक्तियाँ मैंने यहाँ पर चिन्हित की हैं, ये कहीं ना कहीं हमारे पीछे के एग्जाम्स में पूछी थी, इसी के चलते मैंने इनको यहाँ पर रखा हुआ है, तो बहुत महत्वपूर्ण है ये। इसके अलावा और भी पंक्तियाँ हैं बहुत सारी जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनके संबंध में कही हैं, नगेंद्र ने कही हैं, या फिर बच्चन सिंह जो आधुनिक हिंदी साहित्य का इनका इतिहास है या हिंदी साहित्य का जो दूसरा इतिहास है उसमें आपको मिल जाएंगी ये सारी चीज़ें। तो आप कोई भी आपके पास हिंदी साहित्य की पुस्तक है तो दोस्तों उसको आप ज़रूर पढ़िएगा। कबीर के बारे में किसने क्या कहा है वो चीज़ हमें याद होनी चाहिए। आगे देखिए गुरु नानक देव जो दूसरे Sant kavyadhara के कवि हैं, देखिए इनका जन्म स्थान तलवंडी जो अब ननकाना नाम से प्रख्यात है, ठीक है। और सिख संप्रदाय के मूल प्रवर्तक ये माने जाते हैं और आदि गुरु भी इनको कहा जाता है। और प्रमुख रचनाएं इनकी देखिए जपूजी, आसदीवार, रहिरास, सोहिला और नसीहतनामा, है ना। और अधिकांश साहित्य इन्होंने पंजाबी में लिखा है, परंतु ब्रज और खड़ी बोली भी उनकी हिंदी में शामिल हैं। तो देखिए ये चीज़ इन याद करना ज़रूरी है। कई बार हो सकता है इस तरीके से पूछ लिया जाए कि इन्होंने किन किन भाषाओं में अपने रचनाएं रची हैं, ठीक है। उलटबांसी शैली का इनमें क्या अभाव मिलता है, हालांकि अन्य जो संत कवि हैं उनमें उलटबांसियों का प्रभाव देखने को मिलता है, खासकर कबीर में हम देखते हैं कि उलटबांसी शैली को अपनाया गया है, लेकिन यहाँ पर जो गुरु नानक देव हैं उन्होंने इसका प्रयोग कम किया हुआ है। आगे अब हम देख लेते हैं अगले जो Pramukh sant kavyadhara के कवि हुए हैं वो हैं दादू दयाल। तो देखिए शुक्ल का विचार इनके संबंध में क्या है कि ये कहते हैं कि उनकी वाणी में कबीर का नाम बहुत जगह आया है और इसमें कोई संदेह नहीं कि वे उन्हीं के अनुयायी थे। तो ये कहते हैं कि जो दादू दयाल हुए हैं उनकी वाणी में कबीर का बहुत जगह जिक्र आया है, तो इसलिए वो मानते हैं कि वो क्या है, वो उन्हीं के ही अनुयायी थे Kabir das जी के। तो इनकी रचनाओं का संग्रह उनके दो शिष्य हुए हैं, संतदास और जगनदास। इन्होंने किया था हरडेवाणी नाम से। तो ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, इसके बारे में भी पूछ लिया जाता है कि हरडेवाणी नाम से किस जो संत कवि हैं उसकी रचना का संग्रह किया गया है या संपादन किसने किया, ठीक है। तो वो किया है संतदास और जगन्नाथ दास ने, और बाद में रज्जब ने अंगवधु नाम से इसका संपादन किया। तो देखिए पहले क्या था, पहले हरडेवाणी था और बाद में रज्जब ने अंगवधु नाम से इसको क्या किया, संपादित किया था। तो ये कुछ चीज़ें महत्वपूर्ण चीज़ें हैं दादू दयाल के बारे में। इनकी जो अन्य रचनाएं देखिए वो है काया बोली। तो ये हो गया, पहले आया हरडेवाणी, फिर उसके बाद अंगवधु और फिर काया बोली। ये जो तीन नाम हैं ये आपने याद रखने हैं दादू दयाल के संबंध में। इनके जन्म स्थान के बारे में हमने पहले बात कर ली है, तो फिलहाल इनके लिए इतना ही देखेंगे हम दादू दयाल जी के बारे में। और आगे देखिए कि अगले जो महत्वपूर्ण संत काव्य धारा के कवि हैं वो हैं सुंदरदास। तो सुंदरदास छः वर्ष में दादू के शिष्य हो गए थे, इनके बारे में ये चीज़ कही जाती है। पंद्रह सौ छियानवे में इनका जन्म हुआ है, ठीक है। और संत कवियों में सर्वाधिक शास्त्रज्ञ एवं सुशिक्षित थे। अधिकतर जो संत कवि थे वो हम क्या मानते हैं कि देखते हैं कि वो पढ़े लिखे कम थे, लेकिन जो सुंदरदास थे वो सबसे ज़्यादा शास्त्रज्ञ एवं सुशिक्षित माने जाते हैं। और इनकी जो प्रसिद्ध कृतियाँ हैं देखिए वो है सुंदर विलास और ज्ञान समुद्र। तो ये बहुत प्रसिद्ध हैं इनकी जो दो रचनाएं। हालांकि कहा यह जाता है कि इनकी लगभग चालीस या बयालीस के आसपास इनकी कृतियाँ हैं, लेकिन उनमें से सर्वप्रमुख मानी जाती है सुंदर विलास और ज्ञान समुद्र। और ये श्रृंगार रस के कट्टर विरोधी माने जाते हैं और इनमें जो प्रधानता थी इनकी काव्य में वो थी शांत रस की प्रधानता। तो ये थे दोस्तों जो प्रमुख कवि हैं Sant kavyadhara के, उनके बारे में हमने थोड़ी सी चीज़ें जानी। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि जो अन्य Sant kavyadhara के कवि हैं उनके बारे में हम देखेंगे। फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही था दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।